मध्य प्रदेश में चोथी बार भाजपा सरकार बनने को एक वर्ष पूर्ण होने पर इंदोर के बिजेपी कार्यालाई पर सोमवार दोपर को कई विधायकों और पदाधिकार्यों ने प्रेस वारता के माध्यम से भाजपा सरकार की उपलब्धिया बताई पत्रिकार वारता में जहां सबसे पहले भाजपा प्रदेश महामंतरी कवीता पाठिदार ने प्रदेश सरकार की उपलब्धिया गिनवाई कॉरणा के समय में किस तरह मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोहान ने प्रदेश की बागडोर समभाली और विबिन तरह के विकास कारे और जन्ही तियोजनाओं का ब्योरो बताया कॉंग्रिस के 15 माँ बनाम भाज़पा सरकार के 12 माँ विकास ने पकड़ी रफतार ये है मध्य प्रदेश सरकार के स्लोगन के साथ बाशपा सरकार के एक वर्ष पूर नोने पर आयोजित पत्रकार वारता में विदायक महेंद्र हार्डिया, आकाश विजय वर्गिय, मालीनी गौड, कवीता पाटिदार, इंदोर जिला अध्यक्ष डॉक्टर राजेश सोनकर, मधु वर्मा मौजुद रहे इस दोरान जिला अध्यक्ष डॉक्टर राजेश सोनकर ने पूर्व सीम कमलनात पर निशाना साधा और उने कपटनात कहा, इस दोरान विदायकों ने भी अपने विदान सबा शेत्र में किये विकास कारों की जानकारी दी, इंदोर सी ब्यूरो राकेश सचर के साथ सती शर मार्की रिपोर्ड. करें, कोई भी छेत्र साच्चुता छेत्र नहीं है, जिसका लाप सिदा सिदा मद्विलिष के किसानों की नत्य विकास के लिए नहीं पिरता हो, हम अगर इंदोर जिले की भी बात करें, इंदोर जिले में 2,400 करोड रूपे की लागत से सिच्चाई उद्वहन पर योजना क लाप जो इंदोर जिले की लगबा के सामेर विधान साबा, देपलपुर और महुविधान साबा छेत्र के लोगों को मिल रहा है, यह बहुत महत्पूर और महत्य योजना थी, जिसका बहुत लंबे समय से इंदोर जिले के लोग इनतिजार कर रहे थे, मात्र एक वर्स के छ जिसका सर्वेश चालू हो गया है, इसका बहुत लंबे समय से मद्ध्रदेश की जंता इंतियार कर रहे थी, इसी प्रिकार से और ऐसी बहुत छोटे-छोटे जो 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 बहुत लंबे समय से इंतियार कर नहीं थी, उसका भी काम आधरनी शिवरा सिंग जी की नतद में जिसके चालू हुआ है, तो मैं समझता हूँ, एक जो आशा और एक उम्मीद जो मद्ध्रदेश की जंता को और किसानों की जो तूट सी गई थी पिछन 15 मेहने में, उस आशा को फिर से जगाने का जो काम बार सिवरा सिंग जी की सरकार में, कमल नाजी ने 15 मेहने की सरकार मे इस परस्त ऐसा जो वो कहते हैं कि में अलड़ा हो या पाला हो किसी प्रिकार की तरजदी हो किसी प्रिकार के आपदा हो कभी वो वन्लब्हावन से बाहर निकल कर किसानों की बीच में, उनके सुब्धूख में जानने पर विस्वास नहीं करते थे, इस पर सुन्हों ने और अब जो मुक्हमंत्री वन्लब भावन में वेटकर सरकार चलाने की बात करते हैं मैं समझता हूं कि किसान और प्रदेश के मजदूरों के दूख और दर्द सब्कार कोई रिस्ता नहीं रहा है शिवराई सिंग जी एसे मुक्हमंत्री हैं जिन्हों प्रदेश की चंता से देखता है जो गरीब परिवार के भुजूर को महला हूं से नाता कायम करना वाला का तो मैं समझता हूं कि एक वर्ष मत्रदेश की जनता के लिए उपलब्दियों वाला है खुशियों वाला है हर वो मुर्जाय हुए चेहरे एक बार फिर हमको चिलते वे दिख रहे हैं एक देखिए मैं इतना कहना चाहूंगी कि विकास के साथ-साथ हम महंगाई को भी कंट्रोल करेंगे और मध्यूपदेश को सुरणी प्रदेश बनाने में पुरा सही उप्रदान करेंगे दन्यवाद आपको बहुत दन्यवाद और आप जो जिन लोगों ने मास्क नहीं लगाए हैं मेरा आप सबसे निवेदन है कि हम मास्क लगाएं कल 11 बजे और शाम को 7 बजे आप सब भी मास्क लगाकर हमारी सुरक्षा हमारा मास्क जैसा संदेश देश की जन्नता को देए औ हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब दरें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें